Hello everyone, welcome back to Ravi Aditi classes. तो फ्रेंड्स, जो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है वो रहेगा टाटा ipl 2023 से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, अभी रिसेंटली ही टाटा ipl 2023 जो है ये समाप्त हो चुका है, ठीक है, जिसमें कि चेन्नई सुपर किंग्स जो है ये विनर टीम रही है और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने गुजरात टाइटंस को फाइनल मैच में पाँच विकेट से हराया है और इसी के साथ चेन्नई सुपर किंग्स ने ipl 2023 का टाइटल अपने नाम कर लिया है। तो चलिए आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी कंप्लीट आईपीएल के बारे में केवल एक वीडियो में, और लास्ट में हम आईपीएल से रिलेटेड स्टैटिक जीके का भी सेशन डिस्कस करेंगे और बीच में मैं आपको बताऊंगी अब तक के जितने भी आईपीएल मैच हुए हैं 2023 तक उन त, उन सभी के विनर्स टीम के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन बिना किसी देरी के। Our very first question is, which team has won the title of Tata IPL in the year 2023? तो फ्रेंड्स 2023 में जो टाटा आईपीएल का टाइटल है ये किसने जीता है? राइट आंसर हो जाएगा option number D, Chennai Super Kings, यानी कि सीएसके। तो चेन्नई सुपर किंग ने जीत लिया है ipl 2023 का टाइटल, जिसके की कैप्टन कौन थे? महेंद्र सिंह धोनी। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो जो चेन्नई सुपर किंग्स है इन्होंने गुजरात टाइटंस को पाँच विकेट से हराया है और इसी के साथ चेन्नई सुपर किंग्स ने फ्रेंड अपना फिफ्थ आईपीएल का टाइटल जो है ये जीत लिया है। इसी के साथ इन्होंने रिकॉर्ड बना लिया है फिफ्थ टाइम आईपीएल का टाइटल जीतने का। चेन्नई सुपर किंग्स ने तो ये रिकॉर्ड बनाया है फिफ्थ टाइम आईपीएल का टाइटल जीतने का। इससे पहले मुंबई इंडियंस की टीम फ्रेंड्स इन्होंने भी फाइव टाइम्स आईपीएल का टाइटल जो है ये जीता है और उसी के साथ चेन्नई सुपर किंग्स भी अभी पांच बार आईपीएल का टाइटल जीतने वाली टीम बन गई है। अगर वेन्यू की बात करें तो इसका जो आयोजन है ये हुआ था इंडिया में, एडिशन था इसका सिक्सटीन्थ। अगर वहीं बात करें कि फाइनल मैच जो है इसका कहाँ पे खेला गया है तो वो खेला गया है गुजरात के अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जो कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, ठीक है। आईपीएल की अगर हम वहीं बात करें टाइटल्स की कि चेन्नई सुपर किंग्स ने कब कब आईपीएल का टाइटल जो है जीता है, तो फ्रेंड्स 2010 में, 2011 में, 2018 में, 2021 में और 2023 में अब तक चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल का टाइटल जीता है। और कैप्टन कौन है चेन्नई सुपर किंग के? महेंद्र सिंह धोनी। गुजरात टाइटंस की बात करें जो कि सेकंड रनर अप रही है ipl 2023 में, तो इसके कैप्टन है हार्दिक पंड्या। अगर वहीं बात करें 2022 में आईपीएल जो हुआ था इस, इसको किसने मतलब जीता था, तो गुजरात टाइटंस की टीम जो है विनर रही थी ipl 2022 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who is the title sponsor company of IPL 2023? तो फ्रेंड्स जो टाइटल स्पॉन्सर कंपनी थी ना ipl 2023 की वो थी टाटा। ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट आंसर हो जाएगा। टाटा जो है ये टाइटल स्पॉन्सर कंपनी थी ipl 2023 की, यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग 2023 की। अगर वहीं बात करें फ्रेंड्स डब्ल्यूपीएल की, यानी कि विमेन प्रीमियर लीग की 2023 की, इसकी भी जो स्पॉन्सर कंपनी थी वो टाटा ही थी।
और डब्ल्यूपीएल जो विमेंस का हुआ था, विमेन प्रीमियर लीग, इसमें जो विनर टीम रही थी वो रही थी मुंबई इंडियंस। ठीक है, इसका भी फर्स्ट एडिशन था, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक था डब्ल्यूपीएल से रिलेटेड भी वीडियो आपको चैनल पे प्रोवाइड करवा दी गई है, आप अगर वीडियो कंप्लीट वीडियो देखना चाहो तो आप हमारे चैनल से देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो जो ऑफिशियल डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर रही है ना ipl 2023 की, वो रही है जियो सिनेमा। वहीं बात करें अंपायर पार्टनर ऑफ ipl 2023 की तो वो थी Paytm. Official strategic time out partner of ipl 2023 थी सीएट। और वहीं बात करें official orange cap and purple cap partner of ipl 2023 तो वो थी अरामको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which player has won the orange cap in Tata ipl 2023? तो फ्रेंड्स टाटा ipl 2023 में किस खिलाड़ी ने ऑरेंज कैप जीता है? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का option number D, Shubhnam, Shubman Gill जो हैं इन्होंने जीता है टाटा ipl 2023 में ऑरेंज कैप। ऑरेंज कैप क्यों दी जाती है फ्रेंड्स? ये दी जाती है सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले प्लेयर को आईपीएल के अंदर। और जो शुभमन गिल है ना, ये गुजरात टाइटंस के बैट्समैन हैं जिन्होंने कि 890 रन्स स्कोर करे हैं टाटा ipl 2023 में, इसलिए इन्हें दी गई है ऑरेंज कैप। और एक होती है पर्पल कैप, तो वो दी जाती है सबसे ज़्यादा विकेट्स लेने वाले खिलाड़ियों को आईपीएल के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which player has won the purple cap in Tata ipl 2023? तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए है, मोहम्मद शमी ने जीता है पर्पल कैप ipl 2023 के अंतर्गत। और जो पर्पल कैप है ये क्यों दिया जाता है? हाईएस्ट विकेट्स लेने के लिए। और फ्रेंड्स जो मोहम्मद शमी है ना, ये भी गुजरात टाइटंस के बॉलर हैं और इन्हें दिया गया है पर्पल कैप ipl 2023 में। इन्होंने टाटा आईपीएल में कुल 28 विकेट्स ली हैं। नेक्स्ट है, how much amount did the winning team get in ipl 2023? तो जो 2023 में आईपीएल हुआ है इसकी में जो विनर टीम रही है सीएसके, इसमें सीएसके को कितना कैश प्राइज मिला है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए, 20 करोड़। तो फ्रेंड्स 20 करोड़ मिले हैं विजेता टीम को ipl 2023 में। अगर वहीं बात करें रनर अप टीम की जो कि गुजरात टाइटंस थी, तो उसे मिले हैं 12.5 करोड़ रुपीस। नेक्स्ट है, which team got the fair play title in Tata ipl 2023? तो टाटा ipl 2023 में जो फेयर प्ले का खिताब है वो किस टीम को मिला है? राइट आंसर हो जाएगा option number C, Delhi Capitals. Next है, which team has won the IPL trophy the maximum number of times? तो सबसे ज़्यादा बार आईपीएल की ट्रॉफी जो है वो किस टीम ने जीती है? Right answer option number C हो जाएगा, बोथ सूटेबल। तो फ्रेंड्स चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस दोनों ने ही अब तक पाँच पाँच बार आईपीएल की ट्रॉफी जो है ये जीती है। नेक्स्ट है हमारा, Which player hit maximum 36 sixes in Tata IPL 2023? तो 2023 के जो आईपीएल में सबसे ज़्यादा सिक्सेस मारे हैं 36 जिनकी की संख्या है वो किसने मारे हैं? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का option number D, Faf du Plessis. Faf du Plessis ने सबसे ज़्यादा सिक्सेस मारे हैं टाटा आईपीएल में, कुल मिला के 36। नेक्स्ट है हमारा between which two teams the first match of Tata IPL has been played on 31 March 2023। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स जो टाटा ipl 2023 का फर्स्ट मैच था जो कि 31 मार्च 2023 को खेला गया था, ये कौन कौन सी टीम के बीच खेला गया था? ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट आंसर हो जाएगा। चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच फर्स्ट मैच हुआ था और फाइनल मैच भी इन दोनों टीमों के बीच ही हुआ, जिसमें कि सीएसके जो है ये विनर रही और विनर रही है गुजरात टाइटंस। ठीक है, वेन्यू की बात करें तो जो इसका फाइनल मैच था ना फ्रेंड्स, वो खेला गया था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में। नेक्स्ट है हमारा who has become the player to score the fastest half century in IPL। तो जो सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं ipl 2023 में, वो कौन बन गए हैं? Option number A right answer हो जाएगा यशस्वी जायसवाल। और फ्रेंड जो राजस्थान रॉयल्स है ना, इनके बैटमैन बैट्समैन हैं ये यशस्वी जायसवाल और इनकी टीम का क्या नाम है? राजस्थान रॉयल्स। इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है 50 रन, रन बनाने का हाफ सेंचुरी, कितनी बॉल्स में? 13 बॉल्स में। और किस टीम के खिलाफ? कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which player got the title of most valuable player in Tata IPL 2023। तो टाटा ipl 2023 में जो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर बने हैं वो कौन बने हैं? ऑप्शन नंबर डी एकदम राइट आंसर हो जाएगा शुभमन गिल। शुभमन गिल जो है मोस्ट वैल्यूएबल खिलाड़ी बने हैं टाटा ipl 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है since when has the Tata IPL 2023 been organised. Right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का option number B, thirty first March to twenty nine मई तक टाटा ipl 2023 जो है इसका आयोजन किया गया था। जो होना था ना टाटा आईपीएल का, ये होना था 28 मई को, पर उस दिन बारिश की वजह से 28 मई को ये मैच नहीं हो पाया और ये अगले दिन यानी कि 29 मई को पोस्टपोन कर दिया गया था। इस वजह से 29 मई को ये मैच खेला गया है। अगर वहीं बात करें इस ipl 2023 में कि, कुल कितने मैचेस खेले गए हैं, तो 74 मैचेस जो हैं ये खेले गए हैं ipl 2023 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा who became the costliest player in the history of IPL auction in 2023। तो फ्रेंड्स आईपीएल नीलामी के इतिहास में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? Right answer option number C हो जाएगा सैम कुरन। सैम करन जो हैं ये इंग्लैंड के प्लेयर हैं और ये सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी बने हैं ipl 2023 में। अगर वहीं बात करें तो कितने रुपीज़ में, तो ये बिके हैं 18.5 करोड़ रुपीज़ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who has won the title of emerging player of the tournament in Tata IPL 2023? तो emerging player of the tournament का खिताब किसने जीता है टाटा ipl 2023 में? ऑप्शन नंबर ए एकदम राइट आंसर है, यशस्वी जायसवाल ने जीता है। और फ्रेंड्स अब मैं आपको अदर इंपॉर्टेंट टाटा ipl 2023 के अवार्ड विनर्स के बारे में बता देती हूँ, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज़्यादा जो चौके हैं वो मारे हैं शुभमन गिल ने और ये गुजरात टाइटंस के प्लेयर हैं। अगर वहीं बात करें कुल मिला के इन्होंने कितने चौके मारे हैं तो 85, ठीक है। Game changer of the season का अवार्ड मिला है शुभमन गिल को। Electric, electric striker of the season का अवार्ड मिला है ग्लेन मैक्सवेल को और ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाड़ी हैं। कैच ऑफ द सीजन मिला है, का अवार्ड मिला है राशिद खान को, गुजरात टाइटंस के प्लेयर हैं ये। Longest six of the season मारा है फाफ डू प्लेसिस ने और अगर वहीं बात करें कि कितना लंबा सिक्स इन्होंने मारा है तो 115 मीटर्स लंबा, ठीक है। Total number of sixes in IPL 2023, तो फ्रेंड्स ipl 2023 में कुल मिला के कितने सिक्सेस जो हैं वो मारे गए हैं 1124। और वहीं बात करें चौकों की तो वो मारे गए हैं 2174। Highest score of the season रहा है शुभमन गिल जी का 129 कुल स्कोर। और best bowling figure in an innings का अवार्ड मिला है आकाश माधवल को, मुंबई इंडियंस के प्लेयर हैं। Most dot balls in the tournament का अवार्ड मिला है मोहम्मद शमी को, 193 डॉट बॉल्स दी हैं टूर्नामेंट में। मोस्ट मेडेंस का अवार्ड मिला है 3 maidens in 10 matches by Trent Boult. Pitch and ground awards मिले हैं वानखेड़े स्टेडियम जो कि मुंबई में है और एडन गार्डन्स जो कि कोलकाता में है। Most IPL titles as a player किसने जीते हैं? अंबाती रायडू ने जो कि चेन्नई सुपर किंग्स के प्लेयर हैं और रोहित शर्मा ने जो कि मुंबई इंडियंस के प्लेयर हैं और इन्होंने कुल 6 ट्रॉफी जीती हैं दोनों ने अब तक की। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स के बारे में बता देती हूँ जो कि ipl 2023 के अंतर्गत बनाए गए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, which player has made the record of the youngest century in the history of IPL playoffs? तो शुभमन गिल राइट आंसर है इसका। Who has become the highest wicket taker in the history of IPL in 2023? Answer है युजवेंद्र चाहल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first player to do the most 200 dismissals in Tata IPL 2023? Answer है M S Dhoni. Next question, who has become the fastest bowler to take 100 wickets in IPL 2023? Right answer is Kagiso Rabada. Next question, who has become the player to score fastest 6000 runs in IPL 2023? David Warner is the right answer. Next है, who has become the foreign captain who has played the most matches in IPL 2023? तो डेविड वार्नर जो हैं ये फॉरेन कैप्टन बने हैं जिन्होंने कि सबसे ज़्यादा बार अब तक के आईपीएल दो हज़ार आईपीएल के मैचेस खेले हैं।
नेक्स्ट है who has become the fourth cricketer to score 6000 runs in IPL 2023? Right answer is Rohit Sharma. Next question, who has become the third fastest batsman to score 3000 runs in IPL 2023? Right answer is Jos Buttler. Next question, who has become the Indian bowler to take fastest 100 wickets in IPL 2023? Right answer is Harshal Patel. Next question है हमारा, who has become the first batsman to score 50 or more scores against 13 difficult different IPL teams? Right answer is Virat Kohli. Next question, who has become the oldest wicket taker in IPL 2023? Amit Mishra. Who has become the first Indian bowler to take the fastest 50 wickets in IPL history in 2023? Right answer is Khaleel Ahmed. Gujarat Titans has uh, was the highest ever score in an IPL final. तो फ्रेंड्स गुजरात टाइटन जो है इन्होंने सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर बनाए हैं अब तक के आईपीएल फाइनल में। कितने रन बनाए हैं इन्होंने? Two hundred fourteen run और चार विकेट्स पे। Most totals above 237 times, most sixes in a single IPL season 1124 और most centuries in a single IPL season 12 रही हैं। तो फ्रेंड्स ये तो थी कुछ इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए। अब मैं आपको बताऊंगी आईपीएल के ऑल टाइम रिकॉर्ड्स टिल 2023 तक। ये लिस्ट जो है अपडेटेड है। तो फ्रेंड्स बैटिंग में जो सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं वो बनाए हैं विराट कोहली ने और ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए खेलते हैं और कितने रन बनाए हैं 7263। वहीं अगर बात करें मोस्ट फोर्स की, सबसे ज़्यादा चौके लगाए हैं शिखर धवन ने, पंजाब किंग्स के लिए खेलते हैं और 750 चौके लगा चुके हैं अब तक आईपीएल में। मोस्ट सिक्सेस लगाए हैं क्रिस गेल ने और ये फॉर्मर पंजाब किंग्स टीम के लिए खेलते हैं, 357 इन्होंने सिक्सेस लगाए हैं अब तक के। मोस्ट हाफ सेंचुरीज बनाई है डेविड वार्नर ने, दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलते हैं और 61 हाफ सेंचुरीज बनाई हैं। तो फ्रेंड्स जो ये लिस्ट है ये 2023 तक अपडेटेड है, उस हिसाब से ये 2023 के बेसिस पे नहीं है। 2023 से पहले भी जितने मैचेस हुए उन सभी के उस पर ये आधारित है, ठीक है। मोस्ट सेंचुरीज बनाई है विराट कोहली ने और कितनी बनाई है 7। वहीं बात करें फास्टेस्ट हाफ सेंचुरी जो है ये किसने बनाई है अब तक, यशस्वी जायसवाल ने बनाई है, राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं और 13 हाफ सेंचुरी बना चुके हैं अब तक। फास्टेस्ट सेंचुरी बनाई है क्रिस गेल ने, पंजाब किंग्स के लिए खेलते हैं और 30 फास्टेस्ट सेंचुरीज बना चुके हैं अब तक। हाईएस्ट स्कोर अब तक के क्रिस गेल के रहे हैं, पंजाब किंग्स के लिए खेलते हैं और 175 हाईएस्ट स्कोर रहे हैं। Best strike rate Andre Russell का रहा है, कोलकाता नाइट राइडर्स के प्लेयर हैं और 174 इनका स्ट्राइक रेट रहा है। मोस्ट विकेट्स ली है युजवेंद्र चहल ने, राजस्थान रॉयल्स के लिए खेलते हैं और इन्होंने अब तक की 187 विकेट्स ली हैं। तो ये तो थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। अब मैं आपको बता देती हूँ लिस्ट जो अब तक की विनर टीम्स रही हैं आईपीएल में, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वरना मैं आपको इसमें बताऊंगी सिर्फ कि उनका एडिशन कब था, कौन सा था, कहाँ पे ईयर में, और विनर टीम के बारे में बताऊंगी। बाकी आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो 2008 में फर्स्ट मैच हुआ था ना, इसका एडिशन फर्स्ट एडिशन था, इसमें विनर रही थी राजस्थान रॉयल्स, जिसके की जो कैप्टन थे ये थे शेन वॉर्ने। 2009 में इसका सेकेंड एडिशन हुआ था और डेक्कन चार्जर्स जो है ये विनर रही थी। और फ्रेंड्स कैप्टन और वेन्यू के बारे में आप यहाँ से लिस्ट से देख सकते हैं और स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और आपको नहीं तो फ्री पीडीएफ जो है हमारे telegram channel Ravi Aditi classes पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। 2010 में फ्रेंड्स थर्ड एडिशन हुआ था इसका, जिसमें कि चेन्नई सुपर किंग्स जो है ये विनर रही थी। एम एस धोनी जो है ये कैप्टन थे। 2011 में फोर्थ एडिशन हुआ था, चेन्नई सुपर किंग्स इसमें भी विनर रही थी और एम एस धोनी इसके कैप्टन रहे। 2012 में हुआ था फिफ्थ एडिशन और कोलकाता नाइट राइडर्स जो है ये विनर रही थी। सिक्स्थ एडिशन की बात करें तो 2013 में हुआ था, मुंबई इंडियंस जो है ये विनर रही थी। 2014 में सेवन्थ एडिशन हुआ था इसका, जिसमें कि कोलकाता नाइट राइडर्स जो है ये विनर रही थी। 2015 में हुआ था eighth edition, Mumbai Indians winner रही थी। और नाइन्थ एडिशन की बात करें तो 2016 में हुआ था, जिसमें कि सनराइजर्स हैदराबाद जो है ये विनर रही थी। 2017 में हुआ था इसका टेंथ एडिशन, जिसमें कि मुंबई इंडियंस की टीम जो है विनर रही थी। और इलेवेंथ एडिशन में इसके चेन्नई सुपर किंग्स विनर रही थी, 2018 में खेला गया था। ट्वेल्थ एडिशन इसका 2019 में हुआ, जिसमें कि मुंबई इंडियन फिर से विनर रही। थर्टीन एडिशन इसका हुआ था 2020 में, मुंबई इंडियंस इसमें भी विनर रही थी। 2021 में फोर्टीन एडिशन हुआ था, चेन्नई सुपर किंग्स विनर रही थी। और 2022 की बात करें जब फिफ्टींथ एडिशन था तो गुजरात टाइटंस इसमें विनर रही थी। और 2023 जो आपका मैच था ये सिक्सटीन एडिशन था और जिसमें कि चेन्नई सुपर किंग्स विनर रही थी और सेकंड रनर अप रही है गुजरात टाइटंस। तो फ्रेंड्स ये तो थी लिस्ट, ठीक है, अब तक के आईपीएल विनर्स टीम्स की। अब मैं आपको बता देती हूँ टेन टीम्स के बारे में आईपीएल की, जिन्हें कि उनके ओनर, उनके कैप्टन और उनके हेड कोच के बारे में आपसे डिस्कस कर लेती हूँ, जिन्होंने ipl 2023 में पार्टिसिपेट करा था। तो फ्रेंड्स चेन्नई सुपर किंग्स जो हैं इनके ओनर हैं एन श्रीनिवासन, कैप्टन कौन है एम एस धोनी और हेड कोच हैं स्टीफन फ्लेमिंग। दिल्ली कैपिटल्स की बात करें सज्जन जिंदल और जीएम राव की टीम है ये, और डेविड वार्नर जो है ये कैप्टन है और रिकी पॉन्टिंग जो है हेड कोच हैं। गुजरात टाइटंस की बात करें तो स्टीव कोल्स, डोनाल्ड मैकनीज और रोली वैन रेपार्ट जो हैं ये इसकी ओनर हैं और हार्दिक पंड्या जो हैं इसके कैप्टन हैं, आशीष नेहरा हेड कोच हैं। कोलकाता नाइट राइडर्स की बात आई है तो शाहरुख खान एंड जूही चावला और जय मेहता जो हैं इसके ओनर हैं, नीतीश राणा जो हैं कैप्टन हैं और चंद्रकांत पंडित जो हैं हेड कोच हैं। लखनऊ सुपर जायंट्स जो है इसकी टीम, इसके जो संजीव गोयनका है ना ये इनके ओनर हैं और के एल राहुल इसके कैप्टन हैं, एंडी फ्लावर जो हैं इसके हेड कोच हैं। मुंबई इंडियंस की बात आई है मुकेश अंबानी जी की टीम है, रोहित शर्मा कैप्टन है इस टीम के और मार्क बाउचर जो हैं हेड कोच हैं। पंजाब किंग्स की बात आई है, मोहित बुरमन, नेस वाडिया, प्रीति जिंटा और कर्ण पोल जो है इसके ऑनर हैं और शिखर धवन कैप्टन है। ट्रेवर बेलिस जो है इसके हेड कोच है। राजस्थान रॉयल्स मनोज बदाले और गैरी कार्डिनल जो है इसके ऑनर हैं। संजू सैमसन जो है इसके कैप्टन है और कुमार संगकारा जो है इसके हेड कोच हैं। सनराइजर हैदराबाद जो है इसकी कलानिधि मरन जो है इसके ऑनर हैं। एडन मार्करम जो है इसकी कैप्टन है और ब्रियन लारा जो है इसकी हेड कोच हैं। रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की बात करें तो यूनाइटेड स्पिरिट्स इसके ओनर हैं और फाफ डू प्लेसिस इसके कैप्टन हैं। संजय बांगर जो है ये इसके हेड कोच हैं। तो फ्रेंड्स ये तो थी लिस्ट आईपीएल की टेन टीम्स के बारे में, ठीक है। अब मैं आपको आईपीएल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस बता देती हूँ, तो चलिए फटाफट से इनको रिवाइज कर लेते हैं। What is the full form of IPL? तो आईपीएल की फुल फॉर्म है इंडियन प्रीमियर लीग। वहीं डब्ल्यूपीएल की फुल फॉर्म मैंने आपको ऊपर ही बता दी थी, women premier league. In which year was the first edition of IPL held? तो 2008 में फर्स्ट मैच खेला गया था आईपीएल का। The first edition of IPL which was played in 2008, which was the winning team? तो राजस्थान रॉयल्स जो है विनिंग टीम रही थी इसमें 2008 में और रनर अप रही थी चेन्नई सुपर किंग्स। और वेन्यू की बात करें तो डीवाई पाटिल स्टेडियम जो कि मुंबई में है, इसका आयोजन वहाँ पे हुआ था। Which organisation organise IPL in India? तो आईपीएल जो इंडिया में ऑर्गेनाइज करता है ऑर्गेनाइजेशन, वो करता है बीसीसीआई यानी board of control cricket in India. Next है who is the present president of Indian Premier League? तो अरुण सिंह धूमल जो हैं ये प्रेजेंट में प्रेसिडेंट हैं इंडियन प्रीमियर लीग के। Why orange cap is given in IPL? तो हाईएस्ट रन स्कोरर को दी जाती है orange cap. Why purple cap is given in IPL? तो हाईएस्ट विकेट टेकर को मिली मिलती है purple cap. Next, who has become the first player to play 200 matches in IPL? तो महेंद्र सिंह धोनी जो हैं ये फर्स्ट प्लेयर बन गए हैं 200 मैचेस खेलने वाले अब तक के आईपीएल में। Which player has become the first player to score a century in two consecutive IPL matches? तो Shikhar Dhawan. Next, which has become the first team to win 100 matches in the IPL? Mumbai Indians जो है इन्होंने 100 मैचेस जीते हैं अब तक के आईपीएल में। What is the new name of IPL team Kings 11 Punjab? तो पंजाब किंग्स जो है इसका नया नाम है किंग्स 11 पंजाब, इसका पुराना नाम था। Who has become the captain to win 100 matches in IPL? तो महेंद्र सिंह धोनी बने हैं कैप्टन ऐसे जिन्होंने अब तक के 100 मैचेस जीते हैं। Who has become the first cricketer in the world to captain in maximum 300 T20 matches? तो महेंद्र सिंह धोनी राइट आंसर है। Who has become the first player to complete 100 catches in uh, for a franchise in the Indian Premier League? तो महेंद्र सिंह धोनी जो है फर्स्ट प्लेयर रहे हैं 100 कैचेस करने वाले चेन्नई सुपर किंग्स के लिए। नेक्स्ट है who has become the first player to score thousand runs against a single team in IPL? तो Rohit Sharma. Next question, who became the first Indian batsman to score 6000 runs in IPL? तो फर्स्ट इंडियन बैट्समैन है जो हैं 6000 रन्स बनाने वाले आईपीएल में वो हैं विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the new name of IPL team Delhi डेडविल्स, तो दिल्ली कैपिटल्स इसका नया नाम है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमने अपनी आज की वीडियो कंप्लीट कर ली है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब आपके लिए टू क्वेश्चंस का टेस्ट रखा है। टू क्वेश्चंस का टेस्ट आपने देना है कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो चलिए टेस्ट वाला पार्ट स्टार्ट कर लेते हैं। Which team has won the title of Tata IPL in the year 2023? Four options हैं आपके पास। आंसर आपने मुझे कमेंट बॉक्स में राइट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का, which player has won the orange cap in Tata IPL 2023? Four options हैं, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमने अपनी आज की वीडियो कंप्लीट कर ली है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and wish you all the very best.